नश्कर मैं हूँ सुकृती रोय चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है। होटो पर सफेद डाग या डाने क्यों होते हैं। आपके भी होटो पर सफेद डाग या डाट्स हो तो यह कोई आम बात नहीं है। सफेद डाट्स होने पर होट पर जलन या खुझली हो सकती है। कुछ लोगों को सफेद डाग होने पर भी ऐसा होता है। जिन लोगों को ऐसी समस्या नहीं है वो सफेद डाग या डाट्स को हलके में लेते हैं। और फिर परिशानी बढ़ जाती है। Fodder spots के कारण की बात करें तो डॉक्टरों का मानना है कि ये कई गंभीर बीमारियों का नतीजा है। दरसल होटो पर दिखने वाले सफेद दाग या डॉट्स सीबम ग्लैंड से निकलने वाले ओयल के कारण है। ये ओयल जब होटो पर जमा होता है तो बैक्टीरिया और वायरस ग्रो करने लगता है और सफेद निशान उभराते हैं। होटो पर Fodder spots या सफेद dots होने पर जलन या खुजली हो सकती है। होटो पर सफेद दाग या डॉट बन जाते हैं। ये डॉट जातर होटो के किनारे बीच में गाल के अंदर भी दिखाई दे सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि हॉर्मोन्स में बदलाव के कारण ऐसा हुआ हो। बहुत कम लोग जानते हैं कि आपकी सेहत का असर आपके होटो और नाखुनों पर भी पड़ता है। बॉडी में हलका बदलाव भी होटो पर सफेद दाग का कारण बन सकते हैं। होटो पर सफेद दाग या स्पॉट्स किसी बीमारी के कारण होता है। हरपीज वाइरस के कारण मूँ में इंफेक्शन हो सकता है। जिसे हम ओरल हरपीज भी कहते हैं। इसमें आपको दर्द भी होगा और सफेद दाग होटो पर देखने लगेंगे। साथ ही होटो पर होने वाले एकने को भी सफेद डॉट ही कहते हैं। गंदगी और ओयल जमने के कारण ऐसा होता है। इसे हम ओरल एकने या बंस कहते हैं। मूँ में सिस्ट या गाठ होने के कारण भी होटो पर सफेद स्पॉट्स आ सकते हैं। सिस्ट होने पर आपको सुई का इस्तमाल करने की बजाए डॉक्टर के पास जाना चाहिए। नहीं तो इंपेक्शन बढ़ सकता है। उमीद करती हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।